तो फ्रेंड आज की इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसे हम Google Map पर अपने कोई भी गली मोहल्ला या फिर चौक यानी कि जो चौराहा होता है उसको हम कैसे ऐड कर सकते हैं। इससे जो पिछला video था उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि Google Map पर कैसे हम अपने घर का, दुकान का या फिर आपका कोई hotel है, मंदिर है, school है, उसका एड्रेस जो है हम कैसे Google Map पर ऐड कर सकते हैं। अगर आपने वो वाला video नहीं देखा है तो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, आप जाके जो उस video को देख सकते हैं या फिर video मैं आपको आई बटन में भी जो है प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से भी जो है video को देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड आज का video शुरू करते हैं। उससे पहले फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली नई video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड आज का video शुरू करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर Google Map एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड अगर आपको नया एड्रेस डालना है तो नीचे आपको कंट्रीब्यूट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको ऊपर की तरफ चार ऑप्शन मिलेंगे, edit map, add place, write review और ऐड फोटो। आपको ऐड प्लेस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने एड्रेस का नेम यहाँ पर डाल देना है। तो मैं यहाँ पर अपने एड्रेस का नेम डाल देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड आपको अपने एड्रेस के हिसाब से एक कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर एक कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड आपको अपनी लोकेशन को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अगर आप जो एड्रेस डाल रहे हैं उस करंट लोकेशन के ऊपर है तो आपको इस आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। अदरवाइज़ आप कहीं और बैठे हैं तो आपको अपडेट लोकेशन ऑन मैप के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है मैप ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक पॉइंटर मिलेगा, इस पॉइंटर को जो है अपनी करंट लोकेशन के ऊपर जहाँ पर भी आप अपना एड्रेस दिखाना चाहते हैं वहाँ पर आपको जो है इसे सेट कर देना। तो मैं यहाँ पर अपना एड्रेस शो करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर इसको सेट कर दूंगा। उसके बाद फ्रेंड आपको ऊपर की तरफ राइट साइड में ओके का बटन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है तो आपका एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऐड फ़ोन नंबर और वेबसाइट ओपनिंग डेट, डेट वगैरह का ऑप्शन मिलेंगे। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो है आप अपने यहाँ पर कोई जैसे कि टाइमिंग डाल सकते हैं, अपना फ़ोन नंबर हो, वेबसाइट वगैरह डाल सकते हैं, या फिर जो है आप अपनी ऐड अ फ़ोटो के ऊपर क्लिक करके कोई फ़ोटो भी यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर जो है आप इन्हें छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद आपको जो है सेंड का बटन मिलेगा ऐड अ प्लेस के साथ में, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो एड्रेस है वो सेंड कर दिया जाएगा Google Map के ऊपर। तो Google Map आपके एड्रेस को जो है वेरीफाई करेगा, आपका एड्रेस अप्रूव्ड हो जाता है तो आपका जो है एड्रेस Google Map पर शो होने लगेगा।
ये कैसे चेक किया जाता है फ्रेंड, आपको सबसे पहले इसे यहाँ से कट कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर व्यू your profile के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको सबसे नीचे आना और यहाँ पर आपको एडिट्स का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर वे एड्रेस दिखाएंगे जो आपने अभी तक डाले हैं। तो आप देख रहे हैं मैंने इतने सारे यहाँ पर एड्रेस डाले हुए हैं। तो यहाँ पर जो है आप देख रहे हैं मेरा ये एड्रेस जो है हलवाई shop वाला, ये जो है अप्रूव्ड हो गया था। उसके बाद जो मैंने इसे क्लोज कर दिया। उसके बाद देख रहे हैं आप, आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि आपका एड्रेस अप्रूव्ड हुआ है या नहीं। अभी हमने हलवाई चौक वाला डाला है तो यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है क्योंकि अभी ये हमने डाला है इसलिए। तो पहले इसे जो है गूगल वेरीफाई करेगा, उसके बाद जो है ये हमारा शो होगा Google Map पर। इस तरीके से जो है आप अपना एड्रेस डाल सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड आपने जो एड्रेस डाल दिया, अगर आप उस एड्रेस को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको अपने Google Map में अपने जो भी एड्रेस डाला है, जैसे कि मैंने ये एड्रेस डाला है, जैसे कि ये मेरा एड्रेस है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है नीचे एक बार ओपन हो जाएगा। इसको जो है स्लाइड करके आपको ऊपर की तरफ इस तरीके से खींचना है। तो यहाँ पर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सजेस्ट एंड एडिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, चेंज नेम और अदर डिटेल्स और क्लोज और रिमूव। आपको क्लोज और रिमूव के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक और पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको परमानेंटली क्लोज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लोज के ऊपर क्लिक करेंगे, परमानेंट क्लोज के ऊपर, तो आपको नीचे सबमिट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसे सबमिट करेंगे तो आपका जो एड्रेस है वो परमानेंट Google Map से डिलीट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड इस तरीके से हम Google Map पे कोई भी एड्रेस आसानी से डाल सकते हैं और उसे डिलीट भी कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को वीडियो काफ़ी यूजफुल लगा हुआ। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं फ्रेंड आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में।